हेलो दोस्तों स्वागत है आपका देव हुमी एजुकिशन पॉइंट पर तो साथ हो यहाँ पर जिसके आपको पता है अभी एक्जाम होने वाला है दिसमबर में उत्राखंड पुलिस का ठीक है तो यहाँ पर पुलिस से संबंदित जितनी भी important questions वगर हैं कुछ दिन आप लो भूमी नहरू पुलिसकार से संब्मानित किया गया तो उनीश्वाप पैसराट में इनको इससे संब्मानित किया गया था यहाँ पर current के question आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे क्योंकि current बहुत ज़्यादा महित्वपूर्ण है UKPSC के द्वारे exam कराया जा रहा है तो वहा जाता है तो 8 अगस्त 2022 को इन पुरुषकारों को वितरन किया गया था इन लोगों को किस नहीं दिया गया था उत्राखंड के governor कौन है गुर्मीत सिंग है तो गुर्मीत सिंग के द्वारा दिया गया था चलिए आगे बढ़ते हैं next question के तरफ उत्राखंड संसिक्रेद विश दिनेश चंदर सास्त्री जो है इसके बरतमान कुलपती हैं इस समय 23 अगस्त 2022 को जो है इनको जनरल लेफटेन जनरल गुर्मीत सिंग यानि कि जो हमारे governor है उन्होंने इनको अपोईन यहाँ पर किया था आगे बढ़ेंगे उत्राखंड वनविकास निकम की स्थापना की ग पहले उत्तरप्रदेश में जब हमारा state था तो उस समय उत्तरप्रदेश वन निगम से इसको अलग करके इसके स्थापना उत्राखंड में की गई थी है आगे बढ़ेंगे आगे देव संसकरती विश्य विद्याले की स्थापना सन 2000 में ही थी इनके option यह यहाँ पर सही होता आचारी के द्वारा इसके स्थापना की गई थी डेट और सन आपको बता दिया है आगे बढ़ेंगे नैनिताल जिले की सीमा अन्य कितने जिलों से मिलती है अब नैनिताल जिले की जो सीमा है दोस्तो वो चार जिलों से मिलती option A यहाँ पर सही है आप देखेंगे दोस्तो यह होता है पूरब यह होता है पस्चिम यह होता है उत्तर और यह होता है दक्षण अगर बात करेंगे उत्तर में ठीक है तो नैनिताल के उत्तर में कौन सा जिला है अलमोडा जो है नेनिताल के उत्तर में है और पूरब में कौन सा दिला है दोस्तों पूरब में है चमपावद ठीक है पूरब में चमपावद हो गया और दक्षण में यूएस नगर हो गया ठीक है यूएस नगर दक्षण में है और पश्चिम में कौन सा यहां पर जिला है त ठीक है चले आगे बढ़ेंगे हरिद्वार के सीमा उत्तर प्रदेश के किस जिले से मिलती है तो उत्तर प्रदेश के कौन से जिले से मिलती है साहरनपूर से मिलती है और बाकी बिजनौर और मुझफर नगर ठीक है इन तीनु से जो है मिलते है यानि कि ऑप्सन डी यहां पर बिल्कुल सही होता है दोस्तो आपको बता दूँ अगर बात करेंगे हरिद्वार की तो हरिद्वार के पश्चिम में जो जिला है ना दोस्तो वो सहरनपूर है ठीक है हरिद्वार के पश्चिम में कौन सा जिला है सहरनपूर है अगर बात करते हैं के पूरों में कौन सा जिला है तो ये पौड़ी है ठीक है ना साहरनपुर तो उत्तर प्रदेश में आगए बाकी उत्राकर्ण के हम पूरा इसमें देख ले थे क्या पता यहां भी कभी पूछ ले तो पूरम में इसके पौड़ी आ जाता है और उसके बाद बात करेंगे उत् प्रिक्षन में मुझफर निगरोर बिजरोर जो यहां पर आया है यह इसके पढ़ते हैं आगे बात करने के रुदर प्रियाग जिला किस लोग सबा सीट के अंतरकत आता है तो रुदर प्रियाग जो होते है दोस्तों वो पौड़ी गड़वाल के अंतरकत आता है यानि कि उत्तरकाशी है चमोली टिहरी रुदर प्रियाग बागेश्वर और पितोर अगर ठीक है यह चैजिले हैं दोस्तों जो व्रह दिया उच्चे हिमाले ही यह लगु हिमाले के उत्तरम और ट्रांस हिमाले के दक्षन वाला जो भाग है इसको बोला जाता है क्या व्रहत हिमाले आगे बढ़ेंगे चंद काल में सूली का डांडा सब्द प्रियोक्त था यह बहुत ही महतोपोंड क्वेश्चन में आपको बता दूँ सूली का डांडा यहां पर क्या कारी होता था इसमें फासी वाली पहाड़ी इसको कहते हैं ठीक है जो जितने भी मुझरीम अगरा होते शेतर में लगबक कितने समय तक व्यस्त रही तो कितने समय तरही यह 6 माहां तक व्यस्त रही थी ठीक है ओप्सन यहां पर को सी बिलकुल ठीक होगा नेक्स्ट केशन है निमने में से कौन सा प्रतियाशी उत्राकंड विदान सभा चुनाव 2022 से 22 में जो है सबसे कम अंतर से सबसे कम अंतर से चुनाव जीते हैं तो उनका नाम है मदन सिंग बिष्ट ठीक है तो मदन सिंग बिष्ट जो है ये द्वारहाट सीट से इलेक्शन लड़ा था है इन्होंने तो बीजेपी के अनिल सिंग को इन्होंने जो है 182 मतों से प्राजित किया था ठीक है तो यानिक बात करेंगे स्वण पदक बीजेता की हमर बात हुरी है तो इसके लिए दो करोड रुपे देने की गोशना की गई है ठीक है दो करोड रुपे एक करोड के बात करेंगे अगर कोई कांश्य पदक जीता है तो उसको एक करोड मिलेगा और अगर कोई रजत पदक जीता है तो तो इहां पर देन का प्राम इनने किया है डेड़ करोड रूपे, ठीक है, तो डेड़ करोड जो है, रजट के लिए किया गया है, 2 करोड रूपे किया गया है, सवनपता के लिए, कल्चर जियोग्राफी और उत्राखंड हिमालाई नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं तो इसके पुस्तक के लेखक हैं दोस्तो विशंबर प्रसाद सती हैं दोस्तो आपको मैं बता दूँ जो है मिजोरम में geography and resource management school of earth sciences में professor है ठीक है इन्होंने ये पुस्तक लिखिये इस पुस्तक में जो है इन्होंने क्या गया मतलब इस पुस्तक में क्या दरसाया गया है की उत्राखंड का समाजिक सांथ सेकर्टिक और प्राकर्तिक शुरूब इसको ये पुस्तक में दर्साया गया है बयान किया गया है सत्पाल महराज ने बोला कि जो एक कल्चलर जियोग्रोफी वा उत्राखंड हिमाले नामक जो पुस्तक है ये जो है क्या है उत्राखंड का आईना है ठीक है तो सत्पाल महराज ने इसको उत्राखंड का आईना कहा है ये भी question बन सकता है इसको ध्यान रखना आगे बात करेंगे पंदरे नंबर है वर्स 2022 में उत्राखंड की 12 महिलाओं को तीलू रोतेली प्रुषकार जे समानेत किया गया था ये question पहले आ चुगा है कितनी महिलाओं को किया गया है ये प्रुषकार की शेत्र में दिया जाता है तीलू रोतेली जब इस बार हुआ है त यहां से कोई question बन सकता है तो दोस्तो ये उत्राखंड कारियों के लिए दिया जाता है यानि कि उत्राखंड कारियों किस में महिला सलसकती करण के शेत्र में उत्राखंड कारी के लिए ये दिया जाता है अगर हम बात करेंगे तीलू रोतेली जो प्रुषकार है दोस्तो य तीलू रोतिली पुरुषकार की जो शुरूबात हुई थी ठीक है तो इसकी शुरूबात कब हुई थी ऐसा question आ सकता है तो तीलू रोतिली की जैन्ती पर जो है 2006 में ठीक है तो 2006 में इसकी शुरूबात हुई थी किस मौके पर हुई थी तीलू रोतिली की जैन्ती के शुब आ अनिल जोशी को पद्म पुरुषकार दिया गया है वो पद्म पुरुषकार कौन सा है दोस्तो पद्म भोशन पुरुषकार है अब अनिल जोशी के अगर बात करेंगे ये क्या है किसे शेत्र से सम्मन देता है ये है एक परियावरण वीद है ठीक है परियावरण वीद और सा 371 सामाजिक कारिकरता भी है ठीक है अनिल जोशी अब आपको बताओ दो दोस्तों इनको इससे पहले 2006 में ठीक है 2006 में इनको पदमिश्री भी मिल चुका है कब मिला है 2006 में पदमिश्री भी इनको मिल चुका है चलिए आगे बढ़ेंगे उत्राखंड के खिलाडियों के द्वर क्योंकि यहां से उत्राखंड से केवल एक ही खिलाडी प्रतिभाग करने गया था वहाँ पर एक ही खिलाडी ने प्रतिभाग किया था उसका नाम था दोस्तों उनका नाम क्या था मनोज सरकार ठीक है तो मनोज सरकार ने प्रतिभाग किया था यह किस से संबनी था इसनोंने इन चीजों को नोट कर लेना करेंट के क्वेश्चन बहुत ही जादा महतुपूर्ण है आने वाले एक्जाम में आपको यह देखने को मिलेंगे आगे है 19 जून 2022 को 6 उच्ची न्यायलेव में मुक्य न्याय धीशों की न्यूक्ति की गई उच्ची न्यायलेव में न्याय धीशों की न्यूक्ति की गई उन में से चारों के नाम यहापर दिये गए हैं दोस्तो अब आपको बताना है इन में से कौन सा गलत है तो कौन सा यूगम गलत है देखे दिल्ली में जो है मुकी न्याइधी जो न्योक्ते कियेगे वो सतीष चंद्र शर्मा बिल्कुल सही है उत्राखंडे में बेपिन सांखी ये भी बिल्कुल सही है ये मानचल प्रदेश में अमजय देश सही है ठीक है ये भी बिल्कुल सही है बचे राजस्तान तो अगे बढ़ेंगे अगला है महाभारत की किस पर्व में राजिकी जातियों को मलेच्छा या अनार ये कहा गया है तो ये द्रोण पर्व है ठीक है बाकी पर्व में आपको अपनी प्रिवेस क्लासों में बताया है आगे बात करेंगे जून 2022 में देश का पहला और एशिया का स सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलिसकॉप है ये कहां का एशिया का सबसे बड़ा और देश का पहला ठीक है समझमा है तो ये देवस्तल उत्राखंड है दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रशन है आगे बढ़ेंगे राज सरकार के मंत्रों के वेतन और भत्तों का न अच YOUR विदानसवा के द्वारा जो भी बनायें के वित्ती अधिनियम हैं तो उने के द्वारा क्या की आ जाता है इनके वेतन और भत्तों का निर्दारंण भी किया जाता है निमड़ु मैंसे पूर्व से पर्श्चिम नदियों का करम बताना है आपको पूर्व से आगे बढ़ेंगे दोस्तों अगला question है सब्से पहली बात तो सब्सामुदर्ग स्रोत में कौन कौन सी नदिया आती है ठीक है एक तो आती है अलग नंदा दूसरी आती है धोली गंगा तीसरी आती है नंदा किनी ठीक है चौथी आती है मंदा किनी और पांच्वी आती है पिंडर दोस्तो च्छटी आती है नयार ठीक है तो अब यहाँ पर अलग नंदा धोली गंगा और नयार यह तीनों है यानि कि कौन सी नदी नहीं है इसमें से काली नदी जो है शब्त सामुद्रिक स्रोथ के अंतरगत नहीं आती है आगे बढ़ेंगे सम्विधान के अनुसार राज्यमंत्री परिशद राज्यपाल के प्रसाद प्रियंत ही बना बनी रह सकती है राज्यपाल के प्रसाद प्रियंत सब्दों का वास्तविक अब यहाँ पर राजय पाल के परशाद परियंत कहने का वास्तविक जो आरत है दोस्तों वो है विदान सभा के परशाद परियंत ठीक है अब यहाँ पर मैं आपको बता दो वास्तविक रूप से जो राजय मंतरी परिशद है राजय सभा के परिशाद परियंत ही यहाँ पर बनी रह सकती है क्योंकि यदि विदान सभा राज्य मंदरी परशत के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पास कर देता है तो फिर राज्य मंदरी परशत क्या हो जाएगा भंग हो जाएगा इसलिए हम कह सकते हैं कि ये विदान सभा के परशात परियंत ही बना रह सकता है चलिए आगे बात करेंगे अगला question है कुमाओं हिमालाई निमने मेंसे किन दो नदियों के बीच स्तित है तो कुमाओं हिमालाई है सतलुज और काली नदी के बीच ठीक है option A आगे है निमने मेंसे कौन हिमाले की चोटियों के पूरव से पश्चिम की दिसा में आप देखें यहां पर हिमाली चोटिया है तो पूरव से पश्चिम की दिसा की तरफ को आपको बतानी है देखें दोस्तो आपको एक चीज ध्यान होगा आप देखेंगे सबसे पूरवी है नमचा बरवा ठीक है कंचन जंगा जो है सिक्किम में है ठीक है कंचन जंगा सिक्किम में है कंचन जंगा और माउंट एवरेस्ट नेपाल है ठीक है और नंदा देवी उत्रा खंड है ठीक है तो सीधा-सीधा ये वाला ओप्सन सही रहता ओप्सन डी ठीक है अरुडांचल परदेश सिक्किम नेपा और उत्राखंड न ठीक है इस प्रकार से आप कर सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है एक अगस्त 2022 से 30 सितमर 2022 तक किस राज में ऑपरेशन मुक्ती अभियान चलाया गया सबसे पहले चलाया गया ये आपको पता होना चाहिए और उपरेशन मुक्ती है क्या ठीक है ये आपको जानने की कोशिश करनी है ये क्रियोसिटी आपके मन में होनी चाहिए दोस्तों ऑपरेशन मुक्ती जो है अशोक कुमार जो है उत्राखंट के डीजीपी उनके द्वारा एक अभियान चलाया गया ठीक है जिसकी शुरूबात जो है किस ने की थी अशोक कुमार जी ने तो ये डीजीपी थे तो इनका उद्देशी था बच्चों को की जो को हटाना ठीक है तो ये इस उद्देशी से अशोक कुमार जी ने डीजीपी अशोक कुमार जी ने इसकी शुरूबात की थी तो एक अगस्त 2022 से लेकर के 30 सित्मबर 2022 तग उत्तराखंट में ठीक है ऑप्चन D उत्तराखंट में ओपरेशन मुक्तिय भियान चलाया गया आग पर जाए तो कुछ है ही नहीं उसके बाग गोविंद वन्य जी विहार भी उत्तरकाशी में यानके ऑप्चन आपका इस क्वेशन के लिए ऑप्चन सीज चाही होगा आगे बढ़ेंगे निमिर्की संग्रक्षी शेत्रों में से कौन जनपत उत्तरकाशी में स्थापित नही है ठीक है तो चीफ ऑफ डिफेंस जाने की CDS किसे नियुकते किया गया है इससे पहले CDS जो थे वो विपिन रावज जी थे उनका आपको पता ही है दुरखटना में निदन हो गया था उनके बाद जो यहाँ पर अनिल चौहान जी को दूसरा CDS नियुकते किया गया है जो द जाद से जादा जानकार ये question के मादिम से दे दी जाए पूरा बता दिया जाए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आपको पता ही है दोस्तो आपको subscribe वीडियो को करना है बाकी हमार टेलेग्राम ग्रूप पर जुर जाओ लिंक description में है यह जो paper है दोस्तो यह आप एक दिन करने की कोशिश करेंगे जेतना भी हो पाएगा आप बने रहें धनिवाद जय हिंद